So good evening, नमस्कार, प्रणाम, जय हिंद। कैसे हैं भाई आप सभी? उम्मीद करता हूं कि सारे लोग स्वस्थ हो गए, मस्त हो गए, जबरदस्त हो गए। और जैसा आप सभी जानते हैं दोस्तों कि रोजाना शाम चार बजे मैं आप सभी के साथ मुखातिब होता रहता हूं और उसी क्रम के तहत आज फिर सिलेक्शन की रेलगाड़ी लेकर मैं आप सबके साथ आ चुका हूं। आप सबको पता है कि आरपीएफ हो, एनटीपीसी हो, एएलपी हो, टेक्नीशियन हो, ग्रुप डी हो, सभी के एग्जाम लगभग लाइनअप है। आ, हमें बहुत जल्दी सबके एग्जाम देखने को मिलेंगे। खासतौर पे एएलपी टेक्नीशियन के फॉर्म फिलिंग हो चुकी है और अब आरपीएफ की बात करें तो आरपीएफ आपको देखने को मिलने वाला है पंद्रह अप्रैल से। उसके बाद भी हमारे पास बहुत सारे से मौके हैं। एनटीपीसी में खासतौर पे बारहवीं पास हो या फिर ग्रेजुएट हो, दोनों के लिए भर्तियां हैं। ग्रुप डी टेंथ पास वालों के लिए एक अच्छी वैकेंसी लेकर आएगा। तो इस बार जो रेलगाड़ी आ रही है वो पूरी सिलेक्शन की रेलगाड़ी है। आपको तय करना है कि आप कौन से प्लेटफॉर्म से चलकर कौन से प्लेटफॉर्म तक जाना पसंद करते हैं। और अगर आप पूरा सफर तय कर लिए तो आप उस मंजिल पर जरूर पहुंचेंगे जिसके लिए आप उस रेलगाड़ी के अंदर बैठने वाले हैं। तो स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार एसएससी अड्डा 24/7 पर। एक बार जल्दी से मुझे ये बता दो मेरी आवाज क्लियर है? और रेलवे अड्डा 24/7 पर भी आप सभी का स्वागत है। अभी क्लास आपको दोनों चैनल्स पर दिख रही होगी। पहली चीज मैं आपको बता दूं, एसएससी अड्डा 24/7 पर भी दिख रही होगी, साथ में रेलवे अड्डा 24/7 पर भी दिख रही होगी। लेकिन जितने भी बच्चे एसएससी अड्डा 24/7 पर मेरी ये क्लास देख पा रहे हैं, आज पहला दिन है, मैं उनको थोड़ा सा ये कहना चाहूंगा कि आप सारे के सारे रेलवे अड्डा 24/7 पर आ जाना, क्योंकि कल से ये क्लास सिर्फ रेलवे अड्डा 24/7 पर ही आपको दिखाई देगी। एसएससी अड्डा 24/7 पर ये क्लास आपको नहीं दिखाई देगी। क्लियरली मेरी बात आप सुन पा रहे होंगे, अगर समझ में आ रही है आप सबको तो। कल से आपको ये क्लास एसएससी अड्डा 24/7 पर नहीं दिखाई देगी, जो भी इसको अभी लाइव देख रहे हो या बाद में रिकॉर्डेड पर देखोगे उनको भी। कल से आपको ये क्लास वहां नहीं दिखेगी। ये क्लास जो होगी वो रेलवे अड्डा पे होगी। ये मैंने शायद दिन में इन्फॉर्म भी कर दिया था, बट शायद कुछ लोगों ने फिर भी नहीं सुना होगा, तो मैंने उसका लिंक भी शेयर कर दिया था। बट अगर फिर भी नहीं सुन पाए हैं, नहीं समझ पाए हैं, तो मैं फिर से बताने का प्रयास कर रहा हूं कि क्लास आपको सिर्फ और सिर्फ रेलवे अड्डा 24/7 पर दिखाई देगी, क्योंकि रेलवे की क्लास है तो हम रेलवे पे कंटिन्यू करेंगे इसको। क्लियर है? ठीक है, मैं आपको बता देता हूं, अगर आपको ज्वाइन करना है तो आज ही कर लो ज्वाइन, ज्यादा बेहतर रहेगा। आज ही आप वहां पहुंच जाओ जितने भी देख रहे हो। बहुत सिंपल सा प्रोसेस है। देखो करना क्या है आपको, जहां पर आप आज पहली क्लास में थोड़ा सा इन्फॉर्म कर दूं, आप सारे के सारे जो यूट्यूब चला रहे हो, जिस जगह पे आप एसएससी अड्डा पे भी क्लास देख रहे हो, तो कुछ नहीं करना आपको, सर्च वाले सर्च पे सर्च करना है railway, R A L W A Y railway A double D A Adda two four seven, इतना डाल के आप एंटर करोगे तो ये रेलवे अड्डा 24/7 का चैनल आ गया। आप इस पर जाओगे, जाने के बाद सिंपली आपके सामने एक क्लास दिख जाएगी सबसे ऊपर। आप इस क्लास पर अभी आ जाओ, ज्यादा बेटर रहेगा। आज से आप इस पर ज्वाइन कर लो, क्योंकि फिर कल ढूंढोगे तो मिलना मुश्किल होगा। यहां आ जाओ, आने के बाद में एक काम कर लो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो जिसने नहीं कर रखा हो, जो भी अपनी पलटन में है सारे के सारे, चाहे लाइव देख रहे हो चाहे रिकॉर्डेड देख रहे हो, चैनल सब्सक्राइब कर लो, ताकि क्लासेस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे और आपको बता रहे रेलवे अड्डा। तो डेली क्लास होगी वो इस जगह पे होगी। तो जितने भी लोग शिफ्ट कर सकते हो अभी कर लो, ताकि यहाँ आ जाओगे कि आपके बाकी सारे मित्रगण जो है वो वहां पहुंच चुके हैं। तो एक ही जगह पे सारे आ जाओगे तो ज्यादा बेहतर रहेगा मेरे लिए भी बात करना, आप सबसे आपके कमेंट्स को देख पाना, वो सारी चीजें बेहतर रहने वाली है। ठीक है, तो सारे के सारे I hope कि इधर आ जाओ, ज्यादा बेहतर रहेगा। जैसे आप देख पा रहे होगे ये सारे नाम आपको दिख रहे हैं, तो ये सब आ चुके हैं क्रिस्टल एंड ऑल इस बैच के अंदर, तो बाकी लोग भी आ सकते हो।
ठीक है, तो यहां आके पढ़ लो, ज्यादा बेहतर रहेगा। चलिएगा, क्योंकि कल से सिर्फ यही मिलेगी आपको रेलवे अड्डा पे, तो जितने भी बाद में देखोगे इसको सब्सक्राइब कर लेना ताकि पैसा वैसा नहीं कटेगा, फ्री है। और आज की क्लास धाकड़ होगी, उसका एक रीजन बताता हूं। आज हम लोग क्या करेंगे, आज से हम लोग एक, जो मैंने आपसे पहले भी बोला था, आपको याद होगा, मैंने आपसे बोला था एक तारीख से इस क्लास के अंदर अलग लेवल का मजा आएगा, और वो अलग लेवल का मजा आज से आपको आने वाला है इस क्लास के अंदर। कैसे आएगा देखो, सबसे पहले तो आज हम क्या डिस्कस करेंगे, मैं आपको डेट वाइज चीजें लेकर आया हूं। आज हम आरपीएफ का कंप्लीट एक पेपर डिस्कस करेंगे 2018 का, जो पेपर 2 फरवरी 2019 को कंडक्ट कराया गया था। सुनाई आ रही है आप सबको, दिख रहा है? ठीक है। आज हम क्या करने वाले हैं, आज हम एक आरपीएफ का कंप्लीट पेपर डिस्कस करने वाले हैं, जो कब कराया गया था, 2 फरवरी 2019 को कराया गया था, as it is same question के साथ। तो आज क्वेश्चन वो नहीं है कि 20 पे बंधे हुए हमारे पास, 20 पे खत्म हो जाएंगे। जितना तुम पढ़ना चाहोगे 20, 25, 30 जितने भी क्वेश्चन करना चाहोगे उतने क्वेश्चन आज की क्लास में मैं आपको कराऊंगा। लेकिन वही चीज है कि जितने तुम कर सकते हो, जितने पे तुम साथ दे सकते हो उतने तक, ठीक है। चलो तो करते हैं कहानी का आगाज, सीधे चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन आपकी टीवी स्क्रीन पे आ चुका है, निकालो आंसर कितना आएगा दोस्त, जल्दी से पहले क्वेश्चन का आंसर बताओ कितना आ रहा है। और कल से मैं इसको ब्लैक कर दूंगा क्योंकि मुझे लग रहा है व्हाइट ज्यादा दिख रहा है, तो मैं कल से इसको ब्लैक कर दूंगा। आज ये व्हाइट ज्यादा दिख रहा है जहां तक मैं देख पा रहा हूं, बहुत ज्यादा हाई व्हाइट, ज्यादा ही ब्राइटनेस से लग रही है। निकालो भाई कितना आ रहा है, जल्दी जल्दी जल्दी। पहले क्वेश्चन का आंसर कितना होगा? चलेगा, ए वाले काफी आ रहे हैं, सी वाले भी आ रहे हैं, फर्स्ट एंड थर्ड आंसर्स में चल रहा है। कुछ लोगों का आंसर ए है, कुछ लोगों का आंसर बी है, कुछ लोगों का आंसर सी है। ए बी सी तीनों आंसर्स दिख रहे हैं मेरे को। बात कर लेते हैं, देख लेते हैं, मुलाकात कर लेते हैं क्या होगा। इसका हमको क्या बनाना है, इसकी हमको बनानी है जल छवि। जल छवि मतलब ये वाला, तो ए ऐसा बनेगा, ये वाला ए ऐसा बनेगा, ठीक है। तो इसको नमस्ते कर दो, नहीं होगा, आ, बाकी हो सकते हैं। एल ऐसा बनेगा, एल अगर ऐसा बनेगा तो इसको नमस्ते, इसको नमस्ते, आंसर आएगा ऑप्शन ए। क्लियर है? तो ए वाले जितने आ रहे हैं वो सारे के सारे बिल्कुल ठीक है। First one is the right answer, जितने लोगों का आंसर ए बन रहा है ऑल आर करेक्ट, ए वाले सारे बिल्कुल सही है। चलते हैं दोस्त आगे और बात करते हैं प्रश्न संख्या दो, इसका आंसर निकालो जल्दी से। दूसरे का आंसर कितना आएगा दोस्त, सेकंड का आंसर ट्राई करिएगा जल्दी। Good evening, good evening, good evening सभी को गुड इवनिंग दोस्त, जल्दी से निकालो दूसरे प्रश्न का उत्तर कितना होगा। सेकंड वाले का आंसर कुछ आ रहा है, बी आ रहा है, सी आ रहा है सबका। चलो बात कर लेते हैं कितना आएगा, है ना, समझते हैं। देखो यहां पे आपसे कह रहा है एल के विपरीत में कौन सा भाग होगा, इन दोनों को कंपेयर करना है। कॉमन कितना है, जी दोनों में बोले नहीं, एच दोनों में बोले नहीं, आई दोनों में बोले हाँ। आई अगर दोनों में तो जो दोनों में होता है, एक तरीका तो यह है कि आई के बाद में एल आ रहा है तो आई के बाद में जो आ रहा है वो आपका ऑपोजिट होगा। दूसरा तरीका यह है कि आप बेसिक लगा लो, जो कॉमन है उसको लिख लिया करो और पहले वाले कॉमन से घड़ी की सुई में आगे बढ़ो तो एच मिलेगा और आगे बढ़ो तो जी मिलेगा। सेम इस वाले में बढ़ोगे जब आगे तो आई के बाद में एल मिलेगा और आगे बढ़ गया तो के मिलेगा एल के बाद। आंसर आपका कितना आ जाएगा, बोले हमसे पूछा है एल का ऑपोजिट तो एल का ऑपोजिट हो जाएगा एच। एच आ रहा है सबका, आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, सेकंड वाले सारे के सारे बिल्कुल ठीक है। ठीक है मेरे लाल, तो जितने लोगों का आंसर बी बन रहा है, सेकंड बन रहा है, ऑल are correct, B वाले सारे के सारे बिल्कुल ठीक है, second one is the right answer. चलते हैं आगे और बात करते हैं अगले प्रश्न पे। प्रश्न संख्या तीन का उत्तर निकालो जल्दी से। थर्ड का आंसर बताओ कितना आ रहा है दोस्त, जल्दी जल्दी। तीसरे प्रश्न का उत्तर, क्वेश्चन देख रहे हो तुम कितने जबरदस्त हैं आज, निकालो इसको। टॉपिक मैंने सारे पढ़ा रखे हैं मेरे लाल, आपने शायद लेट हो गया आप पढ़ने आने में। टॉपिक मैंने सारे पढ़ा रखे हैं, टॉपिक में बता दूंगा कहां मिलेंगे आखिरी में। इसका आंसर निकालो कितना आ रहा है दोस्त, बारह आठ छह, वेन्यू कौन सा, चलो सी आ रहा है, डी आ रहा है, ट्वेल्व आ रहा है। देखें मेरे लाल कितना बनेगा, ए सी डी, समझ लो आराम से जरा, जितने भी ए कर रहे हो, सी कर रहे हो, डी कर रहे हो। पहले आपसे पूछ रहा है क्या, त्रिभुज नहीं पूछे हैं, समकोण त्रिभुज पूछे। समकोण समझते हो ना? अरे समकोण त्रिभुज कुछ ऐसा होता है, हाँ या ना, जिसमें एक नब्बे डिग्री का कोण बनता है, पता है ना? समकोण त्रिभुज एक ऐसा त्रिभुज होता है जिसमें एक नाइंटी डिग्री का एंगल बनता है, एक नब्बे डिग्री का कोण बन रहा होता है, ऐसा त्रिभुज समकोण त्रिभुज होता है। हमको समकोण त्रिभुज ही बताने कितने हैं, तो मेरे लाल एक तो ये बन रहा है समकोण त्रिभुज, बन रहा है कि नहीं बन रहा है, जल्दी बताओ। एक ये बन रहा है, बोले हाँ सर बन रहा है। एक के बाद में अगर मैं बात करूं मेरे लाल, एक ये बन रहा है, बोले हाँ सर बन रहा है, दो बन गए, दो बन गए। दूसरा ये ये नब्बे डिग्री बन रहा है, इधर ये नब्बे डिग्री बन रहा है। इन दो के अलावा अगर देखोगे तो सेम इनके जैसा ही, सेम मेरे लाल इनके जैसे ही एक ये वाला बनेगा ऊपर की तरफ, ये वाला तीन, एक इधर की तरफ चार, ठीक है। तो इस पिक्चर के अंदर टोटल कितने समकोण त्रिभुज बन जाएंगे आपके, चार त्रिभुज बन जाएंगे। चार के बाद में अगर आप देख रहे हो ये चार बन गए, इन चार के बाद में अगर आप नोटिस कर रहे हो तो देखो क्या है, एक ये वाला पांच, एक ये वाला छह। इस पिक्चर में छह मिल गए, पहले इतना बताओ, इस पिक्चर के अंदर छह मिल गए आपको, हाँ या ना? इस पिक्चर में टोटल छह समकोण त्रिभुज मिल गए कि नहीं मिल गए? ऐसी आकृति के आपको छह पिक्चर देखने को मिल गई कि नहीं मिल गई? टोटल छह मिल गए। अगर छह मिल गए तो छह के अलावा भी बन रहे हैं, कौन से बन रहे हैं देखो, छह के अलावा एक आपका ये बनेगा, ये वाला, ये ये वाला मेरे लाल, ये बाहर वाला, कंफ्यूज नहीं होना है कहीं तुम सोचो कि अंदर ही अंदर देखने थे, ये ये सातवां होगा, और सेम इसके जस्ट ऑपोजिट वाला ये वाला, ये ये आठवां होगा। तो टोटल कितने समकोण त्रिभुज होंगे? टोटल होंगे आठ। आठ वाले जितने आ रहे हैं वो सारे के सारे बिल्कुल ठीक है। तो आंसर कितना आ जाएगा दोस्त? आठ आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। तो जितने लोगों का आंसर ए आ रहा है वो सारे के सारे बिल्कुल ठीक है। आठ टोटल ऐसे हैं जो समकोण त्रिभुज बनेंगे। समकोण मतलब राइट एंगल, नब्बे डिग्री के कोण वाले जो त्रिभुज होंगे वो आपके आठ होंगे। चलो आगे बात कर लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन से मुलाकात करते हैं। क्वेश्चन नंबर चार का आंसर निकालो जरा जल्दी से, कितना आएगा चौथा प्रश्न, करो भाई जल्दी मेरे लाल। चौथे प्रश्न का उत्तर बताओ कितना आ रहा है।
Question confuse ही करेगा तुमको। ओनली फर्स्ट, केवल पहला। यहां लिखा सभी चींटियां मधुमक्खी हैं, all the ants are bees, there is no ant a worm, कोई चींटी कीड़ा नहीं है, कुछ मधुमक्खियां चींटियां हैं, कोई मधुमक्खी कीड़ा नहीं है। ओनली फर्स्ट, केवल पहला। अब तुम समझ रहे हो वेन डायग्राम को किस हद तक पूछा जा सकता है, वो इसमें दिखाया तुमको, किस हद तक वेन डायग्राम पूछ सकते हैं, या कह सकते हो कि किस हद तक तुमसे सिलोगिज्म पूछ सकते हैं। पहला कह रहा है सभी चींटियां मधुमक्खी हैं, तो ये हो गई चींटी, ये हो गई चींटी। कह रहा है सारी की सारी जो चींटी है वो मधुमक्खी है, तो सारी की सारी चींटी चली गई मधुमक्खी के अंदर, ठीक है, तो ये हो गई मधुमक्खी, ठीक है, ये सारी चींटी आ गई मधुमक्खी में। अब आगे क्या दे रखा है, आगे आपसे कह रहा है कि सारे की सारी जो कोई भी चींटी है वो कीड़ा नहीं है, तो चींटी का संबंध कीड़ा से नहीं होगा, ये कीड़े हो गए, ये मान लो कीड़ा है, तो इनका संबंध आपस में नहीं है। ये बनेगा वेन डायग्राम, जल्दी बताओ, कुछ ऐसा डायग्राम ड्रॉ करेंगे, हाँ या ना? इस प्रकार का डायग्राम बन रहा होगा, अगर ऐसा बन रहा है तो ऑटोमेटिकली आप आधे से ज्यादा क्वेश्चन कर चुके हो, फिर कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। अब पहला आपसे पूछ रहा है, कह रहा है कि भैया सम बीज आर आंट, कुछ मधुमक्खी चींटी हैं, मधुमक्खी का कुछ हिस्सा चींटी में, बिल्कुल है, ये सारी मधुमक्खी हैं, तो कुछ हिस्सा चींटी में गया, बिल्कुल गया, कुछ मधु, हरे वाले गोले के अंदर सब मधुमक्खी है, तो इसका कुछ हिस्सा चींटी है, बोले हाँ, दिख रहा है ना, जल्दी बताओ हाँ या ना। अरे ये हरा वाला गोला जो है ये पूरा मधुमक्खी का गोला है, ये वाला, ये कंप्लीट मधुमक्खी है, तो इसका कुछ हिस्सा चींटी में भी गया, तो कुछ मधुमक्खी किसमें चली गई, चींटी में चली गई, तो कुछ मधुमक्खी चींटी हो गई। तो पहला वाला बिल्कुल सही है, पहला वाला करेक्ट हो गया। अब अगर हम बात करें पहले के बाद में दूसरा क्या कह रहा है हमसे कि कोई भी मधुमक्खी चींटी नहीं है, सॉरी कीड़ा नहीं है, कोई भी मधुमक्खी कीड़ा नहीं है, तो इसके बारे में अपन नहीं कह सकते, इसको नमस्ते कर दो। आंसर आएगा ओनली फर्स्ट, केवल पहला, ओनली फर्स्ट फॉलो, केवल पहला अनुसरण करता है, यही आ रहा है सबका। ए वाले सारे के सारे बिल्कुल ठीक होंगे, first one is the right answer. जितने लोगों का आंसर ए आ रहा है ऑल आर करेक्ट. ये चीज मैंने कई बार बताई, कई लोग इसको फिर गलत करें जो मैं अभी देख रहा हूं आंसर्स के अंदर। तुमको 36 बार ये चीज समझाई है कि इन दोनों के अंदर अंतर होता है। अगर कभी दिया जाएगा कि सारे ए बी हैं और कोई भी ए सी नहीं है, और कभी देगा कि सारे ए बी हैं और कोई भी बी सी नहीं है, कई बार इस पे बात करी है अपन लोगों ने, कई बार, अगर रेगुलर होगे तो याद होगा। तो कई बार तुमको ये समझाया कि इसका मतलब होता है सी का रिश्ता सिर्फ ए से नहीं है, बी के बारे में हम कुछ नहीं कह सकते, बी से हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, लेकिन इसका मतलब होता है सी का रिश्ता ए से भी नहीं है और बी से भी नहीं है, दोनों से नहीं है। तो हमारी जो कंडीशन है वो पहले वाली है, पहले वाली कीड़े का रिश्ता चींटी से नहीं है, मधुमक्खी से हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, ठीक है। तो अगर हम बात करें यहां पर मधुमक्खी से पूछा है तो भैया ये वाला हम नहीं कह सकते, कुछ हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, ठीक है। कई बार ये चीजें बताई, दोनों अलग अलग है, दोनों को एक मत समझो, दोनों को एक तराजू में मत तोलो, दोनों अलग अलग तराजू में है। चले आगे, चलो आगे बात करते हैं, पांचवें का आंसर निकालो कितना आ रहा है जल्दी से। ये क्वेश्चन अब नहीं आते और अब पूछेगा भी नहीं, लेकिन ये क्वेश्चन आया था तो मैं तुमको करा रहा हूं, ठीक है। ये अब नहीं आते, अब इस पे टाइम मत खराब करना, बट ये पूछ सकता था तो मैंने ये तुमसे अभी पूछा है कि बहुत सिंपल क्वेश्चन होते थे ये, पहले विजुअलाइजेशन के लिए पूछते थे तुमसे, तो आया हुआ है तुम्हारे पेपर के अंदर एज it is. आज क्योंकि मैं पूरा पेपर ही लगवा रहा हूं तो एज it is question करवाऊंगा जैसे आए थे पेपर में, सेम। निकालो कितना आएगा इसका answer. Good evening, good evening, good evening सभी को। स्किप, और बताओ कोई स्किप। चलो बात कर लेते हैं क्या होगा, समझो इसको कैसे करना होता था। हमसे कह रहा है कि इनमें से कौन सी आकृति को आपस में जोड़ के एक पूर्ण वर्ग बना सकते हैं। वर्ग समझ रहे हो ना, तो एक चीज तो तुमको पता है, वर्ग बनाने के लिए सर इसको तो नहीं जोड़ेंगे और इसको नहीं जोड़ेंगे, दिख रहा है ना, इनसे तो वर्ग नहीं बन रहा है। कोई ऐसी आकृति हमको नहीं दे रखी जो इनमें जोड़ के वर्ग बना दे, कोई ऐसी आकृति हमको नहीं दे रखी है। तो इतना तो तुमको अगर क्लियर था तो तुम आंसर तो यहां से लगा सकते थे कि सी आएगा। अब अगर किसी को देखना सर सी कैसे आएगा तो उस पर बात हम कर लेते हैं। देखो पहले वाली आकृति अगर मैं उसको ऐसे रख लूं, समझना मेरी बात को, मैं समझाने की कोशिश कर देता हूं थोड़ा। पहले वाली आकृति मैं उसको उठाया और ऐसे घुमा के रख लिया, फिर इसमें मैंने तीसरे वाली आकृति को रख दिया। तीसरे वाली आकृति समझ रहे हो ना, ये वाली जो बन रही है, तीसरे वाली आकृति बन रही है, थर्ड वाली दिख रही है, थर्ड वाली जो आकृति दिख रही है ये वाला पोर्शन ये मैं इस पे बना दूंगा यहां पर, ठीक है, ये वाला। और उसके बाद में जो ये सेकंड वाली आकृति दिख रही है ये वाली, इसको उठा के आप इसके ऊपर रख दोगे, ये सेकंड वाली आकृति हो जाएगी। ये दो नंबर है, तीन नंबर है, ये एक नंबर है। इनको रखोगे तो एक आपकी आयत बन जाए, मतलब वर्ग बन जाएगा, स्क्वायर बन जाएगा एज it is. तो करेक्ट आंसर जो आएगा वो ऑप्शन नंबर सी आएगा। क्लियर हो रहा है, हाँ या ना? तो आंसर जो आएगा वो आपका कौन सा आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी आएगा, थर्ड वाले सारे के सारे बिल्कुल ठीक है, C is the right answer. चलें आगे, इसको निकालो छठे को जल्दी से, इस प्रश्न का उत्तर दो जल्दी से। मैं फिर एक बार आपको रिपीट करना चाहूंगा, जितने भी अभी लाइव पर देख रहे हो या इसको बाद में रिकॉर्डेड पर देखोगे, कल से आपको ये क्लास एसएससी अड्डा 24/7 पर नहीं दिखेगी। जितने भी अभी एसएससी अड्डा 247 पर इस क्लास को ले रहे हो, मैं उनसे फिर बताना चाहूंगा मेरे लाल कि ये क्लास आपको कल से इस चैनल पर नहीं दिखेगी। कल से ये क्लास सिर्फ railway adda247 पर ही होगी। आप चाहो तो अभी ज्वाइन कर सकते हो, रेलवे पे आ जाओ। कल से ये क्लास सिर्फ railway adda247 पर ही होगी, जहां हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सारे डिस्कस करेंगे, चाहे आरपीएफ हो, एनटीपीसी हो, सब।
ठीक है, तो कल से ये क्लास रेलवे अड्डा पर ही होगी, मैंने बता दिया था, मैं दोपहर से ये चीज बता रहा हूँ, क्लियर कर रहा हूँ, फिर भी तुम लोग मान नहीं रहे हो। फिर भी अभी मुझे सब एसएससी अड्डा पे ही दिख रहा है आधे, तो सारे के सारे पहुंच जाओ अभी भी रेलवे अड्डा पे, आधी तुम्हारी जो मंडली है वो पहुंच चुकी है। इस पर बात कर लें, देखो ये भाई साहब एक स्टेप आगे गए, गए, फिर एक स्टेप और आगे गए, फिर एक स्टेप और आगे गए, फिर एक स्टेप और आगे गए, अब एक स्टेप इधर आएंगे, यहां पर आएंगे तो इनको नमस्ते, इनको नमस्ते, इनको नमस्ते, ये ठीक है, डी वाले सारे सही है, बोलो हाँ या ना। तो जितने लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर डी बनेगा, फोर्थ बनेगा, वो सारे के सारे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलें आगे, चलो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सात। इसको निकल, देख लो कितना खतरनाक सा क्वेश्चन है। अच्छा मैं तुमको बताऊं, ये जो क्वेश्चन आया था, इस क्वेश्चन को ड्रॉ करने के बाद इस पेपर के अंदर तीन क्वेश्चन आए थे इस क्वेश्चन से, समझ रहे हो? इस एक क्वेश्चन से इस पेपर में तीन क्वेश्चन बन रहे थे, याद रखना। क्वेश्चन ये एक आया था, इसको बना करके जैसे सातवां पे यही था, आठवें पे भी यही था, नौवें पे भी यही था, बस अलग अलग टाइप का क्वेश्चन पूछ लिया था। तो एक क्वेश्चन ड्रॉ करके आप तीन क्वेश्चन सॉल्व कर सकते थे, ऐसा क्वेश्चन था। इसको निकालो, पहले बनाओ, क्या होगा, आराम से ड्रॉ करो। और अगर आप तुम ये सोचो एक क्वेश्चन से तीन क्वेश्चन आए, अगर ऐसे दो क्वेश्चन आ गए तो छह क्वेश्चन होंगे, तो मतलब अगर तुमने सिटिंग सीख लिया तो छह क्वेश्चन डन है तुम्हारे, समझ रहे हो? तो सीखना बहुत जरूरी है, नहीं आता है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन नहीं सीखना है तो दिक्कत है, नहीं आना दिक्कत नहीं है, नहीं सीखना दिक्कत है। तो जिनको नहीं आता है वो परेशान मत होना, उनको मैं सिखा दूंगा, लेकिन जिसको सीखना ही नहीं है वो परेशान हो लेना, क्योंकि फिर उनका कोई ऑप्शन नहीं है। बताओ भाई, बहुत बढ़िया, जितने लोग आ गए बहुत शानदार। चलिए भाई इस पर बात कर लें, कितना आ रहा है। ए वाले काफी आ रहे हैं फर्स्ट, लगातार ए। देख ले मेरे लाल कितना आएगा। चलो हाँ बिल्कुल कर सकते, कोई इशू नहीं है। देखो इसको हम ड्रॉ कर लेते हैं पहले, क्या कह रहा है हमसे, कह रहे छह दोस्त बैठे हुए हैं एक कॉफी शॉप में, षटकोण मेज में, केंद्र की ओर आ, मतलब केंद्र की ओर मुंह करके बैठे हैं, ठीक है। देखो छह लोग षटकोण बोलते हो ना, षटकोण में, षटकोण मेज कौन सी होती है, ये वाली हेक्सागन, षटभुज, ये होगी षटकोण मेज। इसके कोनों पे बैठे हैं, सब अंदर देख रहे हैं, ठीक है। तो लिखा है निशा जो है महेश के दाहिने हाथ पर बैठी है, तो जहां महेश मन करे बैठा, तो मैंने बना दिया यहां, ये महेश है, तो महेश के दाहिने हाथ पे निशा बैठ गई।
ओलिवर निशा के सामने नहीं बैठी, ओलिवर यहां नहीं बैठेगी और कहीं बैठ सकती है। रतीश और प्रकाश एक दूसरे के विपरीत दिशा में बैठे हैं, तो रतीश और प्रकाश अगर एक दूसरे के विपरीत बैठे तो रतीश यहां होगा तो प्रकाश यहां होगा, और प्रकाश यहां होगा तो रतीश यहां होगा। ओलिवर की जगह क्लियर होगी, ओलिवर यहीं बैठेंगी। महेश प्रकाश का पड़ोसी नहीं है, महेश जो है वो प्रकाश का पड़ोसी नहीं है, तो भैया प्रकाश यानी रतीश आएगा और प्रकाश यहां आ जाएगा, बात खत्म। एक नाम बच रहा है वो यहां यहां रख दो, कौन सा नाम बचा जल्दी बताओ? कासिम बचा, कासिम यहां आ गया। तो लिखा है निशा और कासिम के बीच में कितने लोग बैठे? तो तीन लोग, दो लोग बैठे, एक और एक दो, किधर से भी गिन लो, दो लोग आ रहे होंगे। सबका आंसर यही बन रहा है बी, हाँ या ना? अगर कोई दिक्कत है तो मैं दोबारा बता दूं, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। पहले मेरे को ये बताओ समझ में आया कि नहीं आया, अगर नहीं आया तो मैं दोबारा बता दूं इसको जल्दी से। क्लियर है सबको? दो लोग आ रहे हैं दोनों के बीच में, हाँ या ना? रिपीट कर दूं तो आराम से सुन लो पहले ध्यान से, थोड़ा जवाब दे देना अभी जब पूछूं तो, कहीं पता चले हम पूछ रहे हैं और तुम्हारा रिपीट तो आया था बट उसके बाद में कुछ नहीं आया, दिखे ही नहीं तुम हो कि नहीं हो। समझो एक षटभुज है, पहले एक षटभुज बना लो, मतलब हेक्सागन, हेक्सागन बना लेते हैं पहले एक। दिख रहा है आखिरी तक या नहीं दिख रहा? कुछ इस प्रकार का एक षटभुज बना हुआ है, ठीक है। छह लोग बैठे हैं, एक इधर, एक इधर, एक इधर, एक इधर, एक इधर और एक इधर, ये छह लोग बैठे हैं। अब अगर जो छह लोग बैठे हैं, सबसे पहली लाइन में क्या दे रखा है? पहले एक लाइन लिखी है, उस पर लिखा है निशा महेश के दाहिने हाथ पर बैठी है। तो जहां दिल कर रहा है वहां महेश बना सकते हो, कोई ऐसा नहीं है कि यहां महेश बनाऊं, यहां बनाऊं, यहां बनाऊं, यहां बनाऊं, जहां मन करे वहां बना लो। तो अपना मन कर रहा है, अपन ने कहा महेश यार यहां बना लेते हैं, मान लेते हैं। तो महेश का दाहिना हाथ, महेश ऐसे बैठा, दाएं हाथ ये होगा, ये बैठ गई निशा, ये एन फॉर निशा आ गई दाएं हाथ पे, ठीक है। पहला पॉइंट क्लियर है दोस्त सबको, कोई दिक्कत तो नहीं है इसमें? निशा जो है महेश के दाहिने हाथ पे, तो महेश अगर यहां है तो निशा यहाँ, महेश यहां होगा तो निशा यहां, महेश यहां होगा तो निशा यहां, जहां महेश होगा उसके दाएं हाथ पे निशा बैठ जाएगी, बस इतना है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं आगे। लिखा ओलिवर जो है वो निशा के सामने नहीं है, तो निशा के सामने नहीं है तो ओलिवर यहां नहीं आ सकती, बाकी कहीं आएगी, ठीक है। उसके बाद लिखा है रतीश और प्रकाश एक दूसरे के विपरीत दिशा में बैठे हैं। अब देखो रतीश और प्रकाश एक दूसरे के विपरीत बैठे हैं, तो सिंपल है, रतीश और प्रकाश यहां आ नहीं सकते, यहां निशा ऑलरेडी बैठी है। रतीश प्रकाश यहां नहीं आ सकते, महेश ऑलरेडी बैठा है, तो रतीश और प्रकाश आमने सामने यहीं हो सकते हैं। यहां अगर रतीश होगा तो यहां प्रकाश होगा, यहां अगर प्रकाश होगा तो यहां रतीश होगा, ये आमने सामने बैठेंगे। ये लाइन क्लियर है? ये दोनों आमने सामने बैठेंगे तो एक ही जगह बच रही है जहां पे आमने सामने बैठ सकते हैं, बाकी कोई लाइन ऐसी नहीं जहां आमने सामने बैठ पाए। तो ये रतीश और प्रकाश हो गए, ठीक है। इसके बाद अगर अपन बात करें तो आगे क्या दे रखा है, लिखा है महेश जो है वो प्रकाश का पड़ोसी नहीं है, महेश जो है प्रकाश के पास नहीं बैठेगा, मतलब क्लियर है प्रकाश यहां नहीं बैठेगा। अगर प्रकाश यहां नहीं बैठेगा तो रतीश यहां बैठेगा और प्रकाश फिर यहां बैठेगा।
और रतीश और प्रकाश क्लियर हो गए तो हमको पता है ओलिवर निशा के सामने बैठेगी नहीं, तो ओलिवर सिर्फ यहीं बैठ सकती है और कहीं जगह बचे नहीं। एक नाम बचा वो यहां लिख दो, कौन सा नाम बचा है यहां के लिए, नाम बचा कासिम, तो कासिम यहां बैठ जाएगी। ये बन गया डायग्राम। अब आपसे पूछ रहा था कि निशा और कासिम के बीच में कितने लोग हैं, निशा और कासिम, इधर से गिनोगे तो भी दो लोग हैं इनके बीच में, इधर गिनोगे तो भी दो लोग हैं इनके बीच में। आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बी वाले सारे ठीक थे, दो लोग बैठे इन दोनों के बीच में। क्लियर है? I hope clear होगा। अच्छा एक काम जरूर कर लेना, मैं फिर बता दूं तुमको, ये क्वेश्चन तुमको अभी जिन लोगों को नहीं आता होगा उनको देख के लगता होगा बहुत बड़ा क्वेश्चन है सर, हमसे नहीं हो पाएगा, ऐसा होगा वैसा होगा, तो सीखना ही पड़ेगा और कोई ऑप्शन नहीं है, वरना पेपर में बहुत पीछे हो जाओगे बाकियों से। मैं फिर बता रहा हूं, इस एक क्वेश्चन पे 2018 में तीन क्वेश्चन आए थे, एक क्वेश्चन बनाया था तो तीन कर पाए थे। तो जिस बच्चे ने एक बार बना ली, सोचो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था, तीन क्वेश्चन उसके पक्के हो गए। और ऐसे अगर दो तीन क्वेश्चन तुम्हारे पेपर में आ गए तो छह सात नंबर में आएगा, ये छह नंबर आठ नंबर का आ गया तो ऑटोमेटिकली अगर सीख लिया तो बहुत फायदा हो जाएगा तुमको पेपर में। तीन क्वेश्चन बना के सात आठ कर दोगे। चलो आगे बात करते हैं और बात करते हैं आठवें क्वेश्चन, इसका आंसर निकालो कितना आएगा, ट्राई करो जल्दी से, करा दूंगा आगे। अभी मैं प्रीवियस ईयर लगवा रहा हूं तो अभी तो पेपर में जो आया उसके हिसाब से कराऊंगा, बाद में मैं आपको करा दूंगा जो जो आपको दिक्कत है। तो जल्दी से बताओ इसका आंसर कितना होगा दोस्त, आठवें का आंसर ए आ रहा है फर्स्ट। देख रहे हो कितना खतरनाक खूंखार क्वेश्चन है, बहुत सिंपल सा, समझो क्या है। इनका जो सबका योगफल आ रहा है, सारे के सारे अंकों का योगफल, सात और दो नौ, नौ और एक दस, दस और आठ अट्ठारह, अट्ठारह और तीन इक्कीस आ रहा है, और इसके भी तीनों अंकों का योगफल इक्कीस आ रहा है। वैसे यहां करो चार तीन सात पांच बारह, बारह और तीन पंद्रह, योगफल कितना आ रहा है पंद्रह आ रहा है। चार छह दस छह सोलह, चार छह दस आठ अट्ठारह, चार छह दस सात सत्रह, चार छह दस पांच पंद्रह, आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्लियर है मेरे लाल? फोर्थ वाले सारे के सारे बिल्कुल करेक्ट है, D is the right answer. सिर्फ और सिर्फ अंकों का योगफल बराबर है और कोई लॉजिक नहीं, बहुत सिंपल सा लॉजिक है। तो अंकों के योगफल के हिसाब से हम इसको कर सकते हैं। चले भाई आगे, मेरी क्लास चार बजे होती है दोस्त डेली। इसको निकालो, ये क्वेश्चन आया था, कितने वर्ग हैं इसमें, इसमें तुमको स्क्वायर काउंट करने हैं कि इस पिक्चर के अंदर कितने स्क्वायर हो गए। फिगर काउंटिंग से क्वेश्चन आए हैं दो से तीन, समझ के चलना। निकालो भाई कितना आ रहा है इसका आंसर दोस्त जल्दी से।
कोई ना, इसको ट्राई करो। कितने वर्ग होंगे? दस, सात, सात, सी, सबका थर्ड आ रहा है। चलिए बात कर लेते हैं। अच्छा, इस पिक्चर में नौ, इस पिक्चर में पांच होंगे, ये तो सबको पता है। जल्दी बताओ, कोई ऐसा तो नहीं भूला भटका बैठा हो जिसको ये ना पता हो कि सर इसमें पांच कैसे होंगे। जल्दी, इसमें पांच होंगे, एक और दो और एक और दो, तो दो दूनी चार और एक पांच, ठीक है। इस पिक्चर में पांच होंगे, पांच के बाद में एक ये छठा और एक ये सातवां, यही सात बन रहे हैं। आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, थर्ड वाले सारे करेक्ट है। तो जितने लोगों का आंसर सी आएगा, थर्ड आएगा, ऑल are correct. सी वाले सारे के सारे बिल्कुल करेक्ट है। Third one is the right answer. बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं दोस्त और बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस। इसका आंसर निकालो बस जल्दी से, प्रश्न संख्या दस का आंसर निकालो। नहीं नहीं आज कमी है, आज तो पेपर वाले हैं ना सारे। सेफ रेस्टोरेंट डॉक्टर, अब खुद बताओ, तुमको कुछ ना आता हो इस क्वेश्चन के अंदर, एलिमिनेशन नाम की चीज होती है। अरे थोड़े बहुत सुने सुनाई तो हो कहीं पे, इतना तो सुने हो कि डॉक्टर कहाँ मिलते हैं। तुमको इतना पता हो कि सर सेफ का रिलेशन रेस्टोरेंट से दे रखा है, हमको क्या करना है क्या नहीं करना हमको नहीं पता, लेकिन डॉक्टर जो खाने से तो रिलेटेड नहीं है, पीने से तो रिलेटेड नहीं है, पकाने से तो रिलेटेड नहीं है, हॉस्पिटल से ही हो सकता है। बोलो हाँ या ना। आंसर कितना आ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, ए वाले सारे के सारे बिल्कुल करेक्ट आंसर होंगे, फर्स्ट वाले सारे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलें आगे, चलो ग्यारह का आंसर निकालो कितना आएगा। कोडेड ब्लड रिलेशन रेलवे में पूछा जा रहा है तो इसको लेके तैयार रहना, कोडेड पूछेगा, ठीक है। इसका आंसर निकालो जल्दी से, ग्यारहवें का कितना आ रहा है। बिल्कुल सही बात है, लाइक भी कर दो सब, अब मतलब करेंगे नहीं, बिना कहे तो कर ही नहीं सकते। ऐसा लगता है इनको, मतलब जो वो होते हैं ना कि मतलब दूसरे की बारात में आए होते हैं कि भैया चलो नाश्ता कर लो, तो चल के नाश्ता करेंगे भैया, है ना। जल्दी से अपना ही घर है, जल्दी वीडियो वीडियो लाइक कर लो बराबर से। तो जितने लाइव में चल रहे हो उतने लाइक कंप्लीट हो जाने चाहिए, लाइव और लाइक की संख्या बराबर हो। और अब मुझे एक चीज अच्छी लग रही है कि अब रेलवे वालों ने जो है वो एसएससी वालों को पीछे कर दिया है, तो रेलवे वाली जो संख्या है वो लाइक के मामले में भी और लाइव के मामले में भी एसएससी वालों से बहुत आगे चल रही है। लेकिन पहले सौ लाइक किस पे कंप्लीट होने वाले, रेलवे पे कि एसएससी पे, देखना है। दोनों पे सौ से ऊपर लोग हैं, तो कौन पूरे कर पाएंगे, रेलवे वाले कि एसएससी वाले? तो जल्दी से कर लो जरा लाइक वाइक, किसके हंड्रेड पहले कंप्लीट होते हैं।
तो एसएससी तेजी से चल रहा है थोड़ा रेलवे के मुकाबले में, रेलवे अटक गया है 76 पे। चलिए बात कर लें, बी वाले काफी आ रहे हैं सेकंड। चलो लगभग बराबर की लड़ाई चल रही है दोनों में, देखते हैं 100 कैश किसके पहले पूरे होंगे, कौन पहले 100 पे आएगा। सिर्फ 3 से 4 का अंतर चल रहा है दोनों पे। चलो अब बात कर लेते हैं, इस पे देख लेते हैं, मुलाकात कर लेते हैं, समझ लेते हैं, ठीक है, समझने की कोशिश करना। अगर हम बात करें यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ये लिखा है P five Q R five S. किसी को नहीं आता तो ध्यान से समझना, और आता है तो और ज्यादा ध्यान से समझना, ठीक है। अगर तुमको ये नहीं आता कि सर हमको नहीं पता कैसे करते हैं, हम नहीं जानते, तो सुनो आराम से, जरा थोड़ा सा आराम से सुनो, तो मैं समझाते हैं और अच्छा करके। चलो देख ही लो, खुल जा, देखो कितना बनेगा, आराम से समझना। अगर हम बात करें यहां पे लिखा P five Q, P five Q, तो आपको पहले 5 का मतलब ढूंढना है। 5 कहां पे दे रखा है, यहां 4 है, यहां 3 है, यहां 5 मिल गया। ए फाइव बी है तो ए तो हो गया पी और बी हो गया क्यू, इनके बीच में 5 है तो 5 बना दो, तो ये हो गया A is the sister of B, A B की बहन है, तो यहां से हो गया ए जो है वो क्या है पी और बी क्या है क्यू, तो ये बन गया आपका पी क्यू की बहन है। पहली लाइन का मतलब निकल के आया पी बहन है किसकी, क्यू की। ये लाइन क्लियर है दोस्त, हाँ या ना, जल्दी बताओ। पहली लाइन में कोई दिक्कत, कोई किल्लत, कोई समस्या, कोई परेशानी किसी को? आराम से बताना। जिनको खास तौर पे नहीं आता है वो कोशिश करो कि आज की क्लास जब खत्म हो तो तुम ये कहो कि मुझे ये क्वेश्चन आ गया करना, आज के बाद मैं ये क्वेश्चन कभी गलत नहीं करूंगा जीवन के अंदर। पहली लाइन क्लियर है, ठीक है। अब दूसरे में दिया है क्यू और आर, इसके बीच में 7 है, 7 है, 7 यहां पे है, ये क्यू हो गया, ये आर हो गया, ए क्यू है बी आर है, ए क्यू है बी आर है, तो Q is the brother of R, Q भाई हो गया आर का, क्यू किसका भाई हो गया आर का। दो लाइनें बन गई, ठीक है। अब अगर हम बात करें आगे क्या होगा, आगे दे रखा है आपका R five S, R five S इसका मतलब यहां से निकल के आएगा R is the sister of S, R बहन हो गई एस की। कुछ ऐसा आ रहा है अरेंज करने पे, जल्दी बताओ हाँ या ना, जल्दी बताओ मेरे लाल, ऐसा आ रहा है अरेंज करने पे, हाँ या ना? आ रहा होगा बिल्कुल। आपसे कह रहा है पी से एस किस प्रकार संबंधित है, है ना, पी से एस किस प्रकार संबंधित है, हाँ, from P is related to S. अगर हम बात करें जनरली पी से एस के रिलेशन की, तो पहले तो ये बताओ क्लियर है ना, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है? जल्दी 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 मेरे लाल एक बार देख लो आराम से, डायग्राम में कोई दिक्कत, कोई किल्लत, कोई समस्या, कोई परेशानी हो तो अभी बता दो, क्योंकि फिर मैं डायग्राम को रिपीट करूं, वरना फिर मैं आंसर पे आऊं। यहां तक क्लियर है दोस्त, ठीक है ना, चल सकते हैं आगे।
हाँ हाँ बिल्कुल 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 वही करना है, वही करना है, और कुछ नहीं करना है मेरे लाल, क्या परेशान हो तुम, ठीक है। चलो तो पी जो है वो कौन है, एस की सिस्टर ही लगेगी, बहन लगेगी, क्योंकि माइनस है और सेम जनरेशन में दे रखा है। लेकिन एक चीज समझो जो मैं तुम्हें समझाना चाह रहा हूं, बी वाले बिल्कुल सही है, सेकंड बिल्कुल ठीक है, पी एस की बहन लगेगी। अगर हम बात करें जनरली इस चीज को लेकर कि इसके जेंडर को लेकर या किसी भी चीज को लेकर, देखो एस का तो हमको जेंडर पता ही नहीं है, तो अगर तुम भाई भी बोलोगे तो भी गलत है, क्योंकि एस के बारे में आप नहीं जानते हो, आपको नहीं पता एस लड़का है कि लड़की है, आपको नहीं पता कि एस लड़का है कि लड़की है, ठीक है, समझने की कोशिश करो। तो भाई तो बोल ही नहीं सकते ना आप, भाई कैसे कर रहे हो? एस का तो आपको जेंडर ही नहीं पता कि एस लड़का है कि लड़की है। अगर आपको यही नहीं पता कि वो लड़का है या लड़की, तो फिर ऑप्शन ही नहीं बचता आपके पास में, फिर पी वाला रिलेशन रह गया, वो आ गया आपका ऑप्शन नंबर बी सिस्टर। इसको निकालो कितना आएगा जल्दी से, इसका आंसर कितना आएगा दोस्त? मैं कौन सी पार्टी दे रहा हूं, क्या बात की तुम लोग एकदम ना, तुम लोगों से सौ लाइक पूरे नहीं हुए, देख रहे हो डेढ़ सौ लोगों से। हुँ? मतलब एक होता है कि हम ज्यादा करने की तो मैं तुमसे क्या उम्मीद रखूं कि तुम कुछ मेरे लिए ज्यादा करके दोगे। कई तो वो वाले हैं जिनके घर के आसपास से गुजर दिया जाए तो वो पानी भी कोई ना पूछेंगे, पहचानने से मना कर देंगे कि हम नहीं जानते तुमको, क्योंकि घर अगर आ गए तो पानी पिलवाना पड़ेगा तुम्हें। चाय तो बाद की बात है, चाय तो क्या ही लाओगे। जो घर में अपने फोन पे लाइक नहीं कर सकता उससे चाय की उम्मीद तो मैं नहीं करूं तो बेहतर होगा। स्किप बात कर लें, चलो बात कर लेते हैं, देख लेते हैं, समझ लेते हैं, है ना। पहला कह रहा है आपसे सच तो है कि हम भारतीयों के नियम कानून ज्यादा हैं, एक छोटा सा बिजनेस शुरू करने में हमें नब्बे दिन लगते हैं, जबकि ऑस्ट्रेलियाई लोगों को इस काम में दो दिन लगते हैं। चलो बढ़िया, बहुत अच्छी बात कर दी किसी ने। तो पहला कह रहा है भारत सरकार ने इस मुद्दे को सुधारने के लिए कोई कदम नहीं उठाया। देखो ये नहीं कह सकते अपन कि कोई कदम नहीं उठाया इस मुद्दे को सुधारने के लिए, इस बारे में हम कोई भी बात नहीं कह सकते कि कदम उठाया गया नहीं उठाया गया, वैसे कोई जिक्र भी नहीं है और उस पर हमें कुछ बोलना भी नहीं है, है ना। सेकंड कह रहा है कि ऑस्ट्रेलियाई लोग अपने अधिकारों से दो दिन में काम करवाने के लिए रिश्वत देते हैं। <laughs> ये बिल्कुल गलत बात है, हमारे यहाँ से ज्यादा कहाँ देते हैं रिश्वत है। यहाँ तो किसी को अगर अपना निवास प्रमाण पत्र बनवाना हो, जिसको पता है कि मैं वहीं रहता हूँ, उसके बावजूद भी उसको पैसा देना पड़ता है कि भैया जल्दी बनवा दियो, है ना, पैसा ले लो। Option number D correct answer आ जाएगा, फोर्थ वाले सारे के सारे बिल्कुल करेक्ट है। क्लियर है मेरे लाल, हाँ या ना? ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, नन वाले सारे के सारे बिल्कुल करेक्ट है। चलो बढ़िया, तेरह का आंसर निकालो। प्लेन का एक कोड दे रखा है आपसे, क्वीन का एक कोड आपसे पूछा है, जल्दी से।
जल्दी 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 जल्दी, इस प्रश्न का आंसर कितना होगा? वाह, निकालो जल्दी से, कितना आ रहा है देख लें, कितना आएगा। क्यों मेरे लाल, इतना समय प्लेन को उड़ाने में लग रहा है तुमको। चलो देखो, प्लेन का एक कोड दे रखा है अपने को। अगर कोई ऐसा बैठा है जिसने अभी तक प्लेस वैल्यू याद ना करी हो तो जल्दी से कर लेना, बहुत फायदा मिलेगा। ऑटोमेटिकली ये क्वेश्चन इजीली कर पाओगे देखते ही सॉल्व। और अगर नहीं करने का शौक पाल रखा है तो फिर तो कोई मतलब ही नहीं बनता। ये 16 पे होता है, ये 12 पे होता है, ये 1 पे होता है, ये आपका 9 पे होता है और ये 14 पे होता है। ये 20 पर है, ये 16 पर है, ये 24 पर है, ये 13 पर है, ये 18 पर है। सेम यहाँ पे बात करें, ये 17 पर है, ये 21 पर है, ये 5 पर है, ये 5 पर है, ये 14 पर है। तो हो क्या रहा है, सबसे पहले वाले में 4 जोड़े बोले ठीक है, यहाँ पे 4 जोड़े बोले ठीक है, यहाँ पे 4 जोड़े बोले ठीक है, यहाँ पे 4 जोड़े बोले ठीक है, यहाँ क्या कर दिए बोले 3 घटा दिए। सेम देखो यहाँ पे कर रहे हैं, बोले 4 जोड़ो 21, 4 जोड़ो 25, 3 घटाओ 2, तो और यहाँ 4 जोड़ दो 7 और 4 जोड़ दो तो 18, ये आंसर आ जाएगा। यू वाई, ये हो जाएगा तुम्हारा बी, ये हो जाएगा जी, ये हो जाएगा R. U Y B G R कहां दे रखा है आपको, कुछ गड़बड़ हुआ है क्या? 5 4 9 होगा यार, ये आई आएगा, B I R. Option number कौन सा होगा? ए वाले सारे ठीक है, तो जितने लोगों का आंसर ए आ रहा है वो सारे के सारे बिल्कुल ठीक है। First one is the right answer. Clear है ना? चलो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलें दोस्त। ये तो क्लियर होगा सबको। देखो प्लेस वैल्यू याद कर लो मेरे लाल, फिर बोल रहा हूं अगर नहीं पता कैसे याद करनी है तो यूट्यूब पे सर्च कर लेना place value by Sahil Tiwari, trick की वीडियो कर रखी, एक बार कहानी की तरह सुन लोगे तो दूसरी बार याद होगी अपने आप, ठीक है। चलो अच्छा एक चीज समझो, अभी एक क्वेश्चन में शायद अभी कोई बहुत ज्यादा कमेंट एक रिपीट पे चल रहा था, मैं फिर से बता दूं। यहाँ पे पूछा पी से एस किस प्रकार संबंधित है, पी से एस का रिश्ता पूछा है, बात बिल्कुल ठीक है। मैं कह रहा हूं एस का जेंडर हमको नहीं पता, तो आंसर कितना आएगा सी एन डी, जल्दी बताओ आंसर कितना आएगा। C N D can not be determined, निर्धारित नहीं कर सकते कि एस कौन है पी का।
एस कौन है, भाई है कि बहन है, हमको नहीं पता, या तो भाई भी हो सकता है बहन भी हो सकता है। लेकिन पॉइंट यही है कि अपने पास ना तो सी एन डी है ना इधर और है, तो अपन ने क्या किया, फिर अपने पास जो ऑप्शन के हिसाब से आंसर बचता है वो यही बचता है कि पी एस का कौन है वही बताना पड़ेगा। तो मैं कई बार ये चीज तुमको बोला हूं कि आपको आंसर के साथ साथ ऑप्शन के अकॉर्डिंग भी जाना पड़ेगा। जो चार ऑप्शन आपके पास है आपको उन्हीं में से आंसर करना है, पांचवा नहीं ला सकते आप उस जगह पे। तो वहां जिसके साथ आप जाएंगे वो होगा ऑप्शन नंबर बी सेकेंड। <coughs> इसको निकालो कितना आ रहा है जल्दी से मेरे लाल, जल्दी से बताओ कितना आ रहा है। इस प्रश्न का उत्तर कितना होगा दोस्त? ए आ रहा है, देख लें। आज जो मैं ये आपको करा रहा हूं ये एज it is paper ही लगवा रहा हूं आपको। I hope आप सबने शुरू से अगर क्लास करी होगी तो सबको याद होगा कौन सी तारीख का पेपर हम लगा रहे हैं, पता है ना? कितने लोगों को पता है वैसे क्लास करते करते कि हम पेपर लगा रहे हैं आज और कौन सी डेट का लगा रहे हैं। ये आरपीएफ का पेपर है दो फरवरी 2019 का, अगर ना पता हो कोई बाद में जुड़ा है तो मैं बता दूं। आरपीएफ का पेपर है ये दो फरवरी 2019 का, चेक कर सकते हो ऑफिशियल साइट पे जाके, गूगल पे भी चेक कर सकते हो। दो फरवरी 2019 को यही सेम पेपर आया था आरपीएफ का, लास्ट टाइम जो पेपर हुआ था उसमें। तो एज it is मैं पेपर लगवा रहा हूँ, ठीक है। देखो यहाँ पे कह रहा है आपसे कि कौन सा एक अलग है, भयंकर, सुंदर, आकर्षक, अद्भुत, ये तो ठीक है तीनों सेम है, भयंकर अलग हो जाएगा, है ना। आंसर कितना आ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, ए वाले सारे के सारे बिल्कुल ठीक है। First one is the right answer. पंद्रह का आंसर निकालो। स्टेशनरी, कलम, फर्नीचर क्या होगा जल्दी से। इस प्रश्न का उत्तर कितना होगा दोस्त? ए बी सी। चलो देख लेते हैं, समझ लेते हैं। हाँ, स्टेशनरी जो दे रखा है, कलम जो स्टेशनरी कलम, कलम जो है वो एक स्टेशनरी आइटम में आता है। और अगर मैं बात करता हूं बेंच की, वाटर की, बोतल की, बारिश की, तो आपकी जो बेंच है वो क्या आती है आपकी स्टेशनरी आइटम में, वो सॉरी फर्नीचर के आइटम में आती है। तो बेंच जो है फर्नीचर का टाइप है, कलम जो है स्टेशनरी का टाइप है। आंसर आ जाएगा ए। इसको निकालो दोस्त, कितना आएगा? L S M C J R निकालो भाई, कितना आ रहा है?
सारे पेपर करा दूंगा मेरे लाल, परेशान मत हो, बट एक एक करके कराऊंगा, वन बाई वन, है ना। सब में लगभग reasoning सेम आती है, चाहे एएलपी हो, चाहे टेक्नीशियन हो, चाहे आरपीएफ हो, चाहे एनटीपीसी हो, चाहे ग्रुप डी हो। reasoning नहीं बदलती, reasoning कोई क्लास वाइज नहीं चलती कि पहली क्लास की अलग है दूसरी क्लास की अलग है। reasoning सोच है, मेंटल एबिलिटी को reasoning बोलते हैं, तो वो सबकी सेम है। इनमें से आधे क्वेश्चन तुमको मिल जाएंगे इस बार एसएससी में, एमटीएस वगैरह में, एमटीएस सीएचएसएल से उनमें आ जाएंगे। यहाँ पे ये बारह पे होगा। अच्छा, कह रहा है कि कोई संबंध नहीं रखता है, ऐसा कौन सा है जो पांचों में से एक अलग है, है ना। तो एक चीज समझो, बारह और आठ बीस, उन्नीस और छह पच्चीस, तेरह और आठ इक्कीस, तीन और आठ ग्यारह, दस और आठ अट्ठारह। तो बाकी सब में आठ का अंतर है, यहां पर छह का अंतर है, एस और वाई अलग आंसर हो जाएगा। क्लियर है ना? Option number D correct answer होगा, फोर्थ वाले सारे। ठीक है, इसको निकालो कितना आएगा जल्दी बताओ। इस प्रश्न का उत्तर कितना होगा दोस्त, जल्दी से। बाकी मैं फिर बोल रहा हूं, अब जो क्लास है वो रेलवे अड्डा पे होगी, तो चैनल सब्सक्राइब कर लो अभी जितने लोग देख रहे हो, और जितने भी इसको बाद में रिकॉर्डेड पर देखोगे वो सारे के सारे चैनल सब्सक्राइब कर लेना, ताकि क्लासेस के नोटिफिकेशन तुमको मिलते रहें, पैसे नहीं कटेंगे, फ्री ऑफ कॉस्ट है चैनल सब्सक्राइब करना। इसका फायदा इतना होगा, जैसे कभी मैं टॉपिक की क्लास ले रहा हूं अलग टाइम पे, तो तुम्हारे पास नोटिफिकेशन आ जाया करेगा कि टॉपिक की क्लास भी चल रही है, तो वो टॉपिक की क्लास भी मिस नहीं होगी, और मिस भी होगी तो बाद में नोटिफिकेशन पे जाके देख सकते हो, कर सकते हो। तो अगर कोई भूला भटका है जिसने नहीं कर रखा हो सब्सक्राइब, वो कर लेना। इसको निकालो कितना आ रहा है, दस ग्यारह, एक बताओ दस की ग्यारह, देख लें कितना आएगा, ग्यारह भी आ रहा है, बारह भी आ रहा है। चलो देखते हैं, समझते हैं। अगर मैं बात करूं बाहर की तरफ, तो एक तो ये बन रही ऊपर वाली, दूसरी ये दो, एक ये तीन, एक ये चार, एक ये पांच, एक ये छह, एक ये सात। सात तो यहां तक मिल गई। सात में कोई दिक्कत, कोई परेशानी किसी को? सात क्लियर है ना? हाँ या ना, जल्दी बताओ। सात तक क्लियर है मेरे लाल? सात के बाद में कोई और देख लो अपने पास में जो लाइन है। आ, सात के बाद में अगर हम नोटिस करते हैं तो एक आठ और एक नौ, जनरली तो नौ है, लेकिन अपन नौ के साथ नहीं जाएंगे, उसका एक रीजन है। अब अपने को क्या करना, पिक्चर को कैटेगराइज करना पड़ेगा। पिक्चर कैसे कैटेगराइज होगी वो देख लो जरा, कैसे होगी। देखो एक ये बन रहा है पहले तो एक दो तीन चार पांच छह और सात, सात लाइनों से ये बनेगा, समझना जरा। ये बन जाएगा सात से पहले ये बताओ इसमें सात क्लियर है सबको, हाँ या ना? कि इस इतनी पिक्चर के अंदर सात होंगी, हाँ या ना? इतनी पिक्चर में कोई दिक्कत, कोई किल्लत, कोई समस्या, कोई परेशानी किसी को?
ठीक है, अब सात के बाद में अगर अपन बात कर रहे हैं तो एक ये बन सकती है आठवीं, एक ये बन सकती है नौवीं, दस ग्यारह बारह। इसमें मेरे को ऑप्शन में गलती लग रही है कुछ। मैक्सिमम लाइन यूज, अच्छा मैक्सिमम कितनी यूज कर सकते हैं, एक यूज कर सकते हैं हम आठ, एक हम ये यूज कर सकते हैं नौ, एक ये यूज कर सकते हैं दस, एक ये यूज कर सकते हैं ग्यारह। इसके अलावा कोई और बच रही है? बारह बना सकते हैं ज्यादा से ज्यादा, और कोई लाइन तो मुझे दिख नहीं रही इसमें, कर्व है बाकी तो सारी। इसके अलावा कोई लाइन है ग्यारह के अलावा? मैक्सिमम कह रहा है तो कोई अगर ऐसा हो जो ज्यादा से ज्यादा हम बना सकते हो, देखो जरा दूर से, आ, कोई भी ऐसी लाइन जो दूर दूर से दिखने पे तुमको दिख रही हो। कंप्लीट में भी लगा सकते हैं हम, बारह लगा सकते हैं बिल्कुल। बाकी तो I think मेरे को कोई और लाइन दिख नहीं रही आ, जो यहाँ पे बन रही हो, है ना, कोई और लाइन तो नहीं है। ठीक है, इसके अलावा कोई और लाइन नहीं दिख रही। देखो नॉर्मली जो अपन लाइन यूज करेंगे वो तो अपनी नौ आएंगी, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये वाली नौ है, एक दो तीन चार पांच छह सात, ये तो अपने पास सात है, आठ और नौ। अगर पूछेगा कितनी रेखाओं से मिलकर बना है, कितनी सीधी रेखाएं, तो नौ है, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है, पहले ये बताओ। तो अगर अपने पास नौ के साथ में जाने का ऑप्शन है तो अपन नौ के साथ ही जाएंगे, क्योंकि नौ से ज्यादा तो नहीं है, ठीक है ना, नौ से ज्यादा तो नहीं है। अपने पास जो बेसिक ऑप्शन है वो नौ का है, नौ अपने पास बिल्कुल क्लियर है, नौ में कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कह रहे हैं अधिकतम कितनी यूज कर सकते हैं, तो अधिकतम यूज करने के लिए हम देखो एक भी तो लाइन ये बना सकते हैं, एक दो तीन चार पांच छह, है ना, सात, सात यहां तक हो गई। सात के बाद में हम एक ये वाली एक्स्ट्रा बना सकते हैं, आठ अलग लगाने के लिए। आठ के बाद में अगर मैं बात करूं अंदर की तरफ, एक ही बना सकते हैं नौ, एक ही बना सकते हैं दस, एक ही बन जाएगी ग्यारह। ग्यारह के बाद में देखो कोई और दिख रही हो, कंप्लीट लगा के बारह, नहीं और कोई तो नहीं दिख रही है ना। तो अगर इसके साथ भी जाओगे तो ग्यारह के साथ चले जाओगे, और कोई अधिकतम लाइन में नहीं दिख रही है तो ग्यारह ही होगा। अगर अधिकतम की भी बात कर रहा है कि मैक्सिमम कितनी लगा सकते हो तो ग्यारह ही लगा सकते हैं। ग्यारह के अलावा कोई दिख रही हो तो मुझे बताना जो छूट रही हो, मेरे को नहीं लग रहा कि कोई और हम बना सकते हैं। अगर किसी को बारह तेरह भी कर सकते हैं। अब देखो एक काम और कर सकते हैं दोस्त, ग्यारह के अलावा भी कर सकते हैं। समझो अगर मेरे को कोई कह रहा है मैक्सिमम कितनी बनाओगे, मेरी बात समझना अभी तुम, थोड़ा सा ये इंटरेस्टिंग बन जाएगा अब थोड़ा समझो मैक्सिमम के लिए। पहले ये बताओ ये क्लियर है सबको, एक दो तीन चार पांच छह सात, सात वाला ये आठ और एक नौ, इतने नौ में कोई दिक्कत तो नहीं है, है ना? ये नौ वाला क्लियर है, हाँ या ना?
नौ के बाद में समझो, अगर मेरे को ज्यादा बनानी तो मैं एक तो ये कह सकता हूं कि सर मैं इसमें आगे बढ़ा दूं तो दस बन जाएगी, एक मैं ये कह सकता हूं सर इसमें आगे बढ़ा दूं तो ग्यारह बन जाएगी, बोलो हाँ या ना, ग्यारह बन गई। अब ग्यारह के बाद में भी मैं बना सकता हूं, कौन कौन सी बना सकता हूं, मैं कहता हूं मैं इन दोनों के ऊपर एक लाइन सर पूरी रख सकता हूं बारह, और एक इनके ऊपर बना सकता हूं तेरह। तो मैक्सिमम जो लाइनें बना सकता हूं मैं यूज कर सकता हूं वो इसमें तेरह कर सकता हूं, ज्यादा से ज्यादा जो मैं यूज कर सकता हूं वो तेरह कर सकता हूं। Option number D fourth correct answer हो जाएगा, D is the right answer. ठीक है, तो कितनी ज्यादा से ज्यादा लाइनें यूज कर सकते हो वो कर सकते हो तेरह, थर्टीन यूज कर सकते हो मैक्सिमम, मैक्स टू मैक्स, तीन तेरह से ज्यादा नहीं कर सकते, बट हाँ तेरह कर सकते हो बिल्कुल, तेरह तक कोई दिक्कत नहीं होगी। चलो इसको निकालो कितना आएगा जल्दी से, इस प्रश्न का उत्तर कितना होगा दोस्त, जल्दी निकालो, नहीं मैं पढ़ा रहा हूं बैच के अंदर, ऐसा कुछ नहीं है, धोखा है भाई, तभी तो मैंने तुमको इस पर टाइम लेके बताया, क्योंकि तुमको नौ की आदत पड़ी हुई है कि एक एक सीधी लाइनें गिन लो। अगर वो पूछेगा कितनी सीधी रेखाएं यूज करोगे तो नौ आंसर होगा, लेकिन जब वो कह रहा है कितनी ज्यादा से ज्यादा यूज करोगे तो तेरह आंसर होगा, और तुम दोनों के बीच का लगा रहे हो ग्यारह, तो कभी कभी टाइम लेना बनता है। ओके चलो बात कर लें। देखो सबसे पहली चीज ये कह रहा है एल बड़ा है एन से, आप एल से लेके एन तक जाते हो, हमेशा याद रखना दोस्त ये तीन चिन्ह होते हैं आपके पास। मैं एक चीज समझा रहा हूं तुमको, थोड़ी सी ट्रिक बता रहा हूं, ये, ये और ये, ये एक परिवार होता है और ये दूसरा परिवार होता है, ठीक है, ये दूसरा परिवार होता है। एक परिवार ये होता है, एक परिवार ये होता है। ये जो होते हैं ये होते हैं दादाजी, इनको कहते हैं ग्रैंडफादर, ये हैं दादाजी, ये होते हैं पिताजी फादर, और ये होते हो तुम खुद। सेम उधर वाले में, ये उधर वाले के दादाजी, उधर वाले के पापा और ये उधर वाले के तुम, ठीक है, दो परिवार हैं। तो हमेशा याद रखो अगर घर के अंदर दादाजी हैं, पापा हैं और तुम हो तो किसकी चलेगी? दादाजी की। और अगर दादाजी नहीं है, पापा और तुम हो तो किसकी चलेगी? पिताजी की। तो वही सेम चीज होती है मेरे लाल, एल से लेके अगर आप एन तक गए तो एल और एन के बीच में ये कौन है? ये दादाजी, ये कौन है? तुम, ये कौन है? पापा। तो किसकी चलेगी? दादाजी की। बात ही खत्म हो गई। तो एल और एन के बीच में कौन आएंगे? दादाजी आएंगे, पिक्चर खत्म।
सही है। सी और ई के बीच में कौन आएगा? बोला, बोला सी और ई के बीच में बता दो कौन आएगा। तो मैंने कहा भैया सी और ई के बीच में चेक कर लो। बोले सी और ई के बीच में, मैंने कहा सी और ई के बीच में ये वाला परिवार भी है, ये वाला परिवार भी है। तो जब दोनों घर के दादाजी बैठे हो, इधर घर के भी दादाजी उधर घर के भी दादाजी, जब परिवार बदल जाते हैं, अपने परिवार में ही तो अपने दादाजी की चलती है, आपके अपने घर के अंदर आपके दादाजी की चलती है, पड़ोसी के घर के अंदर उनके दादाजी की चलती है, लेकिन जब किसी तीसरे के घर पर जाएंगे दोनों अलग अलग हैं तो मेरे लाल नहीं चलेगी। ठीक है, तो जब दोनों अलग अलग होंगे तो किसी की नहीं चलेगी। बस पांच पांच मिनट, ठीक है ठीक है। तो ये वाला क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। आंसर कितना हो जाएगा, केवल और केवल पहला अनुसरण करता है, ए वाले सारे ठीक है। तो जितने ए वाले हैं वो सारे के सारे बिल्कुल करेक्ट है। एक परिवार रहेगा तो चलेगी दादाजी की, नहीं रहेगा, दो परिवार होंगे तो नहीं चलेगी, बात खत्म। याद रहेगा, आगे से भूलोगे तो नहीं, ये याद रख लेना बस। ये दादाजी हैं, ये पापा हैं और ये तुम हो। जब दादाजी बैठे हैं तो पापा से कह दो कि अभी आपकी भी नहीं चलेगी, मेरी भी नहीं चलेगी। दादाजी नहीं है तो कह दो पापा अब आप चला लो अपनी, ठीक है। और बस अगर दोनों परिवार अलग अलग हैं तो किसी की नहीं चलेगी, बात ही खत्म। उस पर हम कुछ नहीं कहेंगे, ना अपने दादाजी ना उनके दादाजी, कोई नहीं, ठीक है। इसका मैं सोच रहा हूं एक चैप्टर लाने की, टॉपिक पढ़ोगे इसका बताओ, क्योंकि मैंने ये टॉपिक आज तक यूट्यूब पे नहीं पढ़ा है। मैं क्लियरली बताऊं, ये टॉपिक मैंने नहीं पढ़ा है, इनइक्वालिटी। अगर तुम लोग बोलो ये सारे एग्जाम में आती है, सीजीएल, सीएचएसएल, रेलवे के एग्जाम में, सब में आता है। अगर तुम लोग कहो तो मैं इसको पढ़ा दूं यूट्यूब पे एक दिन, मैं यूट्यूब पे लाने वाला हूं इसकी क्लास। मेरे को बताना कमेंट में कि पढ़ना है कि नहीं पढ़ना है, मैं डेफिनेटली प्लान करूंगा इस क्लास को यूट्यूब के ऊपर, क्योंकि ये चैप्टर बच गया मेरे से। इसका आंसर निकालो जल्दी से, कितना आएगा, ठीक है, इसका आंसर निकालो कितना आ रहा है। ठीक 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 ठीक, मेरे को कमेंट में बताना पढ़ना है कि नहीं पढ़ना है। फिर मैं कह रहा हूं, अच्छा मैं फिर कह रहा हूं मेरे लाल, अभी तुम 130 लोग एसएससी अड्डा पे मेरे को देख रहे हो और 150 से ऊपर लोग रेलवे अड्डा पे हैं। तो जितने भी एसएससी अड्डा पे हो, मैं तुमसे ध्यान से फिर से बोलना चाह रहा हूं मेरे लाल, कल से तुमको मेरी ये क्लास एसएससी अड्डा पे नहीं मिलेगी। फिर खोजते रह जाओगे, फिर परेशान हो जाओगे। या तो तुम मुझे ज्वाइन कर लो साहिल सर reasoning पे, तो लिंक विंक मिल जाएंगे तुमको। दूसरी चीज ये कि रेलवे अड्डा पे कल से क्लास मिलेगी, तो सर्च कर लिया करना railway adda247, ठीक है, अगर क्लास करनी है तो। चलो बात कर लेते हैं कितना आएगा। इसको अगर कंप्लीट करना है तो ऐसे कंप्लीट कर देंगे, बोले हाँ गुरुदेव कर देंगे। ऐसे कंप्लीट करने के साथ साथ में ये वाला स्क्वायर बनेगा, बोले हाँ बनेगा। इसको नमस्ते, पूरा काला, ये हो सकता है, लेकिन देखो इसमें क्या है, साइड वाला काला, इसको नमस्ते करो, ये बिल्कुल गड़बड़ है। आंसर कितना आएगा, सी, सी वाले सारे ठीक है, थर्ड जितने लोगों का आ रहा है वो सारे के सारे बिल्कुल करेक्ट है। तो जितने लोगों का आंसर सी है all are correct, third one is the right answer, बिल्कुल ठीक है। चलो ये क्वेश्चन तुम्हारा होमवर्क है, इसका आंसर तुम लोग मुझे कमेंट में कर देना जितने लोगों को भी निकालना हो, ठीक है। चाहे इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, वीडियो को दोबारा चला लेना, यहां लाके पॉज करना, पॉज करके आंसर निकाल देना, आंसर आ जाएगा, ठीक है।
चलो अब मैं तुमको फिर से बता रहा हूं मेरे लाल, जितने भी एसएससी अड्डा पे देख रहे हो, कल से ये क्लास एसएससी अड्डा पे नहीं मिलेगी। एक काम करो, जहां पर आप यूट्यूब चलाते हो उस यूट्यूब पे सर्च में जाके सर्च कर लो R A I L W A Y railway A double D A Adda two four seven, इसको सर्च करो। अभी सर्च कर लो जितने भी एसएससी अड्डा पे हो, खास करके सारे सर्च करके अभी आ जाओ इस क्लास में और मुझे कमेंट करके बता दो कि हाँ सर आ गया। यहां क्लास मिलेगी कल से तुमको Railway Adda247 पे, इसको देख लो ध्यान से, रेलवे अड्डा। आ जाओ, आके चैनल सब्सक्राइब कर लो कि सर कर लिया, वीडियो लाइक कर लो, कमेंट में मुझे बता दो कि हाँ सर मैं आ गया। जितने भी अपने पलटन के सारे के सारे आ जाओ इस जगह पे, ताकि कल तुमको ढूंढने में परेशानी ना हो मेरे लाल, फिर कल कहोगे मिल नहीं रही क्लास। तो इसलिए कह रहा हूं जल्दी से आ जाओ और आके मुझे कमेंट में बता दो कि हाँ सर मिल गई मेरे को क्लास। ठीक है, हम सारे आ गए एसएससी अड्डा और रेलवे अड्डा पे, जल्दी से। ठीक है, दूसरी चीज, जिस किसी को भी महापैक वगैरह एनरोल करना है क्लासेस के लिए, गूगल पे जाकर सर्च कर लो अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन, वहां से चले जाओ अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन डॉट कॉम पर। यहां जाकर आपको जाना है ऑल कोर्सेज की कैटेगरी में, और सिंपली आप आते हो गवर्नमेंट जॉब एग्जाम पे, जिसमें आपको आना है एसएससी पे, एसएससी सॉरी रेलवे पे, रेलवे पे आके रेलवे का महापैक ले लो, बेस्ट है। आज भी डबल वैलिडिटी लाइव है, जिसमें चौदह सौ पैंतालीस टेस्ट सीरीज मिल रही है, वो भी डिटेल्ड सॉल्यूशन के साथ, टॉपिक वाइज सब्जेक्ट वाइज सारी टेस्ट सीरीज है। ई बुक्स की मैं बात करूं तो आपको दो हज़ार से ऊपर, चार सौ से ऊपर किताबें मिल रही है सारी, ग्रुप डी, एनटीपीसी, आरपीएफ, सबकी टेक्नीशियन की सारी बुक्स मिल रही है ई बुक फॉर्म में। और सारे एग्जाम रेलवे के, चाहे आरपीएफ हो, एनटीपीसी हो, ग्रुप डी हो, एएलपी हो, टेक्नीशियन हो, कोई भी एग्जाम हो, एसआई हो, कांस्टेबल हो, सबके आने वाले दो साल तक जितने बैच आएंगे वो सारे बैच मिलेंगे। Live class, recorded class, PDF notes, किताबें, टेस्ट सीरीज सब मिलेगा इसमें। कितने का पड़ेगा, गूगल पे जाओ, वहां जाके जब एंटर कूपन कोड में कोड लगा लेना वाई टू सेवन फोर, वाई दो सौ चौहत्तर अड्डा का मैक्सिमम डिस्काउंट कोड है। अप्लाई पे क्लिक करोगे, सबसे कम कीमत चौदह सौ निन्यानवे रुपए पे आपको महापैक मिल जाएगा। नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी डाल के एनरोल कर सकते हो। तो आपके घर परिवार, रिश्तेदार, नातेदार, दोस्तों, दोस्तों में जिसको भी लेना है आप सजेस्ट कर दो कि वाई दो सौ चौहत्तर इस कूपन कोड को लगा के बहुत कम कीमतों पर महापैक ले सकते हैं। ठीक है, चलिए आई होप आ गए होंगे काफी सारे से, जितने लोग आ गए हो रेलवे अड्डा पर ठीक है, और जो कल भी एसएससी पे ढूंढोगे तो नहीं मिल पाएगी क्लास। जितने भी रिकॉर्डेड पर इसको देखोगे सर्च कर लेना ऐसे Railway Adda247, कल से वहीं मिलेंगे। Thank you so much everyone, नमस्कार, प्रणाम, जय हिंद, राधे राधे, मिलते हैं आगे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लव यू ऑल, बहुत सारा सा प्यार। क्लास पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब करके रख लो ताकि क्लासेस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। थैंक यू सो मच पलटन सभी को, जय हिंद।